नौईडा में धारा 144 का उलंगन करने पर फ्लाइंग बेस फेम यूट्यूबर गौरफ तनेजा को बर्टदे मनाती हुए मेट्रो स्टेशन से गिरफतार किया गया है। को भी कई परिशानियों का सामना करना पड़ा और कई वेवस्ताएं भी बिगरने लगी। मेट्रो प्रशाशन को लोगों को काबू करने में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। ऐसे में धारा 144 के तहट पहले गौरफ को दो घंटे हिरासत में रखा गया। उसके बा पोस्ट करते रहते हैं। इसके अलावा हर रोज लाइव ब्लॉग और लाइव स्टीम से भी अपने फैंस से जुड़ते हैं। आयाइटी खड़कपुर से सिविल इंजिनिरिंग की पढ़ाई करने वाले गौरफ अभी दिल्ली यूनिवरसिटी की लौ फैकेल्टी में कान करते हैं।